Hello viewers, welcome to my kitchen. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ poha की रेसिपी, जो एक बहुत ही tasty और हेल्दी सी डिश है। सो, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही अमेजिंग सी रेसिपीज़ को सीखने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। So let's start. सबसे पहले इस रेसिपी में आप जो poha है वो एक अच्छे ब्रांड का यूज़ करें। यहाँ पे मैं दो कटोरी poha यूज़ कर रही हूँ, जिससे आप दो लोगों के लिए बहुत ही आसानी से poha बना सकते हैं। सो, आप जो है poha एक ऐसे बोल में डाल दें और इसे आप अच्छे से दो बारी वॉश कर लें। वॉश करने के बाद आप पोहे को जो है एक आधे मिनट के लिए भिगो लें। कुछ poha ऐसे भी होते हैं जिन्हें वॉश करने से ही वो सॉफ्ट हो जाते हैं। और ध्यान रखें, इसे आपको उतना ही भिगोना है जितने में ये सॉफ्ट हो जाए, ना कि ये घुल जाए। इस बात का ध्यान रखें और पानी को फिर निकाल लें। फिर आप यहाँ पे एक पैन ले लें और पैन में डालें सरसों का तेल। सरसों के तेल में poha बहुत tasty बनता है। तेल को आप अच्छे से जो है यहाँ पे पकने दें। जैसे ही आपका तेल यहाँ पे कुक हो जाए, लो फ्लेम पर आप इसमें डाल दें सबसे पहले राई दाना। पोहे में राई दाना डलता है जो बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। फिर यहाँ पे आप हरी मिर्चें डाल दें जिन्हें मैंने ऐसे कट किया है। उसी के साथ आप इसमें डाल दें मूंगफली। मूंगफली की जगह पे आप यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। और उसी के साथ आप इसमें डाल दें कड़ी पत्ता, जिससे एक बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। जो यहाँ पे मूंगफली है उसे आप अच्छे से रोस्ट कर लें। उसी के साथ बाकी सारी चीज़ें भी कुक हो जाएंगी। रोस्ट करने के बाद अब आप इसमें सबसे पहले डाल दें आलू, जिन्हें मैंने ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में कट किया है। अगर आप उबले आलू डालना चाहते हैं तो वो आप एंड में डाल सकते हैं। उसी के साथ आप इसमें डाल दें प्याज। आप यहाँ पे जो है वेजिटेबल्स भी डाल सकते हैं। अब आलू और प्याज को अच्छे से पकने तक आप इसे कुक कर लें। सो ये हमारे कुक हो चुके हैं। इन्हें कुक करने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी एक टमाटर। आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं या डाल सकते हैं। टमाटर को भी हम हल्का सा यहाँ पे कुक कर लेंगे। कुक करने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी हल्दी पाउडर और उसी के साथ साथ इसमें मैं डालूंगी लाल मिर्च पाउडर। इस रेसिपी में आप इसे जितना सिंपल बनाएंगे, जितना मसालों के बिना बनाएंगे, ये उतनी ही tasty बनेगी। इन्हें भी आप मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद आप इसमें डाल दें नमक आपके स्वाद के अनुसार।
और नमक को भी आप अपने तड़के में अच्छे से मिक्स कर लें। फिर इसमें मैं डालूँगी poha. आप देख सकते हैं मेरा जो poha है वो काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है और ये ओवर सोक होने की वजह से जो है मशी बिल्कुल नहीं हुआ है। सो आप देख सकते हैं। और ये जो poha है आप इसे तड़के के साथ अच्छे से मिक्स कर लें। आप अपनी फ्लेम को जो है मीडियम पे रखें और मिक्स करने के बाद सिर्फ एक डेढ़ या दो मिनट के लिए आप इसे मीडियम फ्लेम पे कुक करें। जितना ज़्यादा कुक करेंगे ये उतना ही ड्राई हो जाएगा। कुक करने के बाद आप इसमें निचोड़ दें आधे नींबू का रस, इससे भी एक बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और उसी के साथ आप इसमें डाल दें हरा धनिया। इन सारी चीज़ों को भी आप अच्छे से मिक्स कर लें और अपनी फ्लेम को आप साथ में ही कर दें बंद। तो हमारा ये सिंपल बट बहुत ही tasty और हेल्दी poha बनके रेडी हो चुका है। तो ये थी एक बहुत ही सिंपल और tasty poha की रेसिपी जिसे आप भी अपने घर पे बहुत आसानी से बना सकते हैं। सो आप इस रेसिपी को ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंसेस मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। अब मैं आपसे मिलूंगी एक और नई बहुत ही डिफरेंट और tasty रेसिपी के साथ। Thanks for watching.